शुक्रवार के दिन घर के दरवाजे पर फेंक दें एक चीज, रोडपति से करोड़पति होने से कोई नहीं रोक सकता। शुक्रवार के दिन श्रद्धा भाव से माता लक्ष्मी जी की पूजा करते हैं तो माता लक्ष्मी जी की कृपा दृष्टि आप पर बरसती है और साथ ही आपके जीवन में कभी भी धन, मान, सम्मान, सुख की कमी नहीं होती, बरकत होती है। माँ लक्ष्मी शुक्रवार के दिन अगर आप उनको प्रसन्न करना चाहते हैं, विशेष कृपा प्राप्त करना चाहते हैं तो उनको मनाने के एक सरल उपाय जो आपके जीवन को पूरी तरह से बदल देगा। शुक्रवार के दिन माँ लक्ष्मी जी की आराधना करने का विधान है। इस दिन माँ लक्ष्मी जी की उपासना करने से धन की देवी प्रसन्न होती हैं और आर्थिक परेशानी को भी दूर करती हैं। जीवन में धन संपदा खुशियाँ लक्ष्मी जी की आराधना से आसानी से प्राप्त हो जाता है। मान्यता है कि शुक्रवार के दिन कुछ विशेष उपाय किए जाएं तो माता लक्ष्मी जी शीघ्र प्रसन्न होती हैं और आपके जीवन की समस्त परेशानियों को दूर करती हैं। तो चलिए जानते हैं कैसे आप माँ लक्ष्मी जी को प्रसन्न करें, क्योंकि माँ लक्ष्मी जी को प्रसन्न करना उतना भी आसान नहीं है। देखिए, अगर ऐसी मान्यता है कि कनक धारा स्त्रोत का पाठ अगर आप लगातार तीन साल तक शुक्रवार के दिन करें तो तीन किलो स्वर्ण के बराबर आपको धन मिलता है। ये कटु सत्य है। तो तीन साल लगातार आप अगर कर सकें तो अच्छी बात है। अब आप सोचिएगा कि आज आपने पढ़ा, आज ही आपको धन मिल जाए, तो वैसा नहीं है। धीरे धीरे जीवन में सुख बढ़ने लगता है, धन आने लगता है। वैसे तो धन और ऐश्वर्य से जुड़ी हुई है माता लक्ष्मी जी, और एक खास उपाय माता लक्ष्मी को प्रसन्न करता है। वैसे शुक्रवार के दिन एक बात हमेशा ही याद रखेगा, माँ लक्ष्मी को आप इत्र गुलाल जरूर अर्पित करें। आप चाहें तो अपनी अगली बार, यानी कि अगर आप इस बार ना करें तो अगली बार जरूर करें, लेकिन उनके चरणों पर जरूर लगाइएगा। अपनी कलाई पर या फिर कंठ में फिर आप लगा लें। माता के लगाने के बाद माता को पहले लगाएं, फिर अपने लगाएं। पूरे दिन खुशियों से महकेंगे और धन की मुश्किलें कम होंगी। दूसरी बात, शुक्रवार के दिन माता लक्ष्मी को सफ़ेद मिठाई का या फिर मिश्री का भोग जरूर लगाएं या फिर आप खीर का भोग लगाएं। पूरे परिवार के साथ, सदस्यों के साथ आप खाइए। सफ़ेद वस्तु लक्ष्मी जी को सबसे ज़्यादा प्रिय है। और साथ ही जब आप उनको भोग लगाइएगा तो तुलसी का पत्ता मत लगाइएगा। और साथ ही शुक्रवार के दिन पति पत्नी कभी भी झगड़ा ना करें, वरना लंबे खींचेंगे ये झगड़े और जल्दी झगड़े नहीं सुलझेंगे। तो देखिए, धन प्राप्ति के लिए शुक्रवार के दिन बहुत सिंपल सा प्रयोग भी आप कर सकते हैं और ये प्रयोग आप शुक्रवार की रात में भी कीजिएगा। एक लाल रंग का छोटा सा कपड़ा ले लें, उसमें एक लौंग रखकर माँ लक्ष्मी के चरणों में रखें। इसको बांधकर आप सुरक्षित रख दें, धन के स्थान पर रख दें। आपके धन को किसी की नज़र नहीं लगेगी और धन दिन दुगनी रात चौगुनी बढ़ता चला जाएगा। वैसे तो धन प्राप्ति के लिए शुक्रवार के दिन सप्ताह के सातों दिन में सर्वश्रेष्ठ है और माता लक्ष्मी से जुड़ा हुआ एक छोटा सा प्रयोग इस दिन कर सकते हैं। जब आप माता लक्ष्मी जी की पूजा पाठ करें अगर आपके पास गुलाल की पंखुड़ी तो गुलाल की पंखुड़ी पर अगर दो लौंग रखकर अर्पित करें और और यानी कि इस लौंग को प्रसाद के रूप में आप खा लें तो ये कि बाद में खाना है, पहले आप अर्पित करें, बाद में खाएं, पूजा पाठ करके फिर इससे आपके भाग्य में मजबूती आएगी और जीवन खुशियों से भर जाएगा। शुक्रवार के दिन आप क्या करें कि आप लौंग ले लें, आप दो ले लें, पाँच तीन लौंग ले लें और आप इलायची ले लें, इलायची के कुछ दाने ले लें, चार पाँच छः दाने ले लें। और अगर आपके घर में किसी प्रकार की कोई आर्थिक तंगी या फिर अगर आपके घर में कोई बीमार रहता है तो आप उसके सर से तीन बार उल्टे बार के और अपने मुख्य दरवाजे के बाईं ओर फेंक दें चुपचाप। यकीन मानिए घर से जो नेगेटिविटी है दूर चली जाएगी, घर में पॉजिटिव एनर्जी का वास होगा। दोस्तों, अगर घर में आपको आमदनी कम हो गई है, बिजनेस व्यापार कम होने लगा है, आपको लगता है जैसे आपकी आय कम हो गई है, धन आने के रास्ते कम हो गए हैं, तो माता लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए और आय को बढ़ाने के लिए इस दिन एक सिंपल सा प्रयोग जरूर करें। आप इस दिन पांच लौंग ले लें और लौंग को क्या करें कि अपनी मुट्ठी में रखकर माता लक्ष्मी के सामने आप बैठ जाएं और अपनी जो भी मनोकामना है स्मरण करें और फिर इस लौंग को ले जाकर आप यानी कि घर के दरवाजे पर से आप खड़े होकर और अपनी मनोकामना बोलते हुए घर के दरवाजे के बाईं ओर फेंक दें। जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं होगी और सुख समृद्धि हमेशा बढ़ेगी। घर में चारों दिशाओं से पैसे आने लगेंगे, लाभ होगा। दोस्तों, माता लक्ष्मी जी की सबसे प्रिय वस्तु है धनिया। धनिया थोड़ी सी आप ले लें और आप क्या करें कि माता लक्ष्मी के चरणों के पास रख दें। फिर आप इसमें से इक्कीस दाने या फिर ग्यारह दाने धनिया उठाकर आप अपने सर से तीन बार उल्टे बार के और अपनी मनोकामना बोलते हुए घर के दरवाजे से आप फेंक दें। यकीन मानिए जल्द आपकी मनोकामना पूर्ण होगी और किसी प्रकार की अगर कोई निगेटिविटी, अगर किसी ने तंत्र मंत्र की बाधाएं करा रखी है तो वो दूर हो जाएगी। अगर आपको लगता है जैसे किसी की नज़र लग गई है आपके घर में, आपके घर से आमदनी रुक गई है, पैसे आने बंद हो गए हैं, तो क्या करें, आप दो लौंग ले लें, दो इलायची ले लें और थोड़ी सी धनिया ले लें और आप इस एक यानी कटोरी में रख के और इसमें थोड़ा सा गंगा जल डाल लें, थोड़ा सा शुद्ध जल डाल लें और पूरे घर में इसका छिड़काव करें। छिड़काव करने के बाद फिर जो जल बचा है इसे आप किसी पौधे में डाल दें और धनिया और लौंग और इलायची को आप अपने दरवाजे पर खड़े होकर और फिर आप अपनी मनोकामना बोलते हुए बाहर फेंक दें दर, घर के मुख्य दरवाजे से। यकीन मानिए माँ लक्ष्मी कृपा बरसेगी। रोडपति भी बन जाते हैं करोड़पति। जन्मों जन्मों की गरीबी दूर हो जाती है, सुख समृद्धि हमेशा घर में बरसती है। तो इस प्रकार से आप ये उपाय जरूर करें, लाभ जरूर होगा। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जय माँ लक्ष्मी।